नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज का मेरा चर्चा का विषय है कुम्भ लगन में राहु केतु का राशि परिवर्तन। जैसा कि आप लोग जानते हैं, इस समय गोचर में मार्च 2019 में राहु व केतु राशि परिवर्तन कर रहे हैं। आज से डेढ़ साल पहले अगस्त 2017 में राहु व केतु ने, राहु ने कर्क राशि में व केतु ने जो है मकर राशि में प्रवेश किया था और पिछले डेढ़ वर्ष से राहु व केतु कर्क व मकर राशि में गोचर कर रहे थे। लेकिन अब 7 मार्च 2019 को राहु तो जो है वो कर्क से जो है मिथुन में चले जाएँगे और केतु जो है वो मकर से धनु में प्रवेश करेंगे। आज इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि राहु केतु का ये राशि परिवर्तन कुंभ लगन के जातकों पर क्या प्रभाव डालेगा, इसकी हम चर्चा इस वीडियो में करेंगे। मैंने आपके सम्मुख ये कुंडली रखी है, ये कुंभ लगन की कुंडली है। इस कुंडली के प्रथम भाव में जिसको अपन लगन कहते हैं, उस लगन में 11 नंबर की राशि लिखी हुई है। इस 11 नंबर की राशि को कहते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि जिसका स्वामी होता है शनि। प्रथम भाव में कुंभ राशि, दूसरे भाव में मीन राशि, तीसरे भाव में मेष राशि, चौथे भाव में वृषभ राशि, पंचम भाव में मिथुन राशि, छठे भाव में कर्क राशि, सप्तम भाव में सिंह राशि, अष्टम भाव में कन्या राशि, नवम भाव में तुला राशि, दशम भाव में वृश्चिक राशि, एकादश भाव में धनु राशि और द्वादश भाव में मकर राशि। तो ये तो है कुम्भ लगन की कुंडली। आइए इसमें हम देखें कि राहु केतु कहाँ थे और कहाँ जा रहे हैं। इस कुंडली में राहु केतु का गोचर चल रहा था कर्क और मकर के बीच में, यानी राहु तो कर्क राशि में यहाँ विद्यमान थे और केतु जो है मकर राशि में यहाँ विद्यमान थे। मार्च 2019 को ये गोचर ऐसे बदलेगा कि राहु तो जो है वो कर्क से मिथुन में चले जाएँगे और केतु जो है मकर से धनु में चले जाएँगे। अब आप विशेष बात देखिए, ये ग्रह कहने को तो राशि बदल रहे हैं पर ये राशि में आगे नहीं जा रहे, पीछे आ रहे हैं। रीजन ये जो है वक्री ग्रह हैं। अगर ये राशि परिवर्तन कहीं और होता और राहु की जगह कोई दूसरा ग्रह होता तो ये राशि परिवर्तन ऐसे होता कि कर्क से जाते सिंह में, पर नहीं, यहाँ कर्क से जा रहे हैं मिथुन में, क्योंकि ये वक्री ग्रह हैं और हमेशा उल्टे चलते हैं। इसलिए राहु जो कर्क में थे वो मिथुन में चले गए और केतु जो मकर में थे वो वापस जो है धनु में आ गए। इस प्रकार ये राहु केतु का ये राशि परिवर्तन हो गया है। अब इस राशि परिवर्तन में कुंभ लगन में दो मुख्य भाव घेरे घेरे में आ गए हैं। एक तो पंचम भाव जिससे हम विद्या, बुद्धि व संतान का विचार करते हैं, और एक एकादश भाव जिसमें धन का, मनोकामनाओं का, इच्छा पूर्ति का, इसका विचार किया जाता है। जैसा कि मैंने आपको अपने पहले वीडियो में बताया था कि राहु व केतु तीसरे, छठे व ग्यारहवें भाव में सबसे अधिक अच्छा फल देते हैं। तो देखिए कुंभ लगन के जातकों के लिए ये जो गोचर परिवर्तन हुआ है कम से कम 50% तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि केतु यहाँ पर अपनी उच्च राशि धनु में एकादश भाव में विराजमान हो गए हैं। आइए हम बारी बारी से देखें कि राहु केतु का राशि परिवर्तन आपको क्या क्या फल देने वाला है। सबसे पहले लाभ में जो है उच्च राशि के केतु बैठ गए हैं जो कि धन देने में समर्थ हैं आपको। और आगे चल के युति बनेगी कि 28 मार्च से 20 अप्रैल के बीच में ये केतु जो है स्वराशि के गुरु के साथ अपनी युति बनाएँगे एकादश भाव में। और आगे चल के गुरु जो है वो 15 नवंबर को 20 अप्रैल के बाद वापस अपनी वृश्चिक राशि में आने के बाद फिर 15 नवंबर को दोबारा अपनी राशि में आ जाएँगे। इस प्रकार साल में दो बार राहु के, केतु का गोचर बनेगा गुरु के साथ। और ये स्थिति वैसी है कि केतु जब किसी स्वराशि के ग्रह के साथ युति बनाते हैं तो केतु का एक तरीके से पताका योग निर्मित होता है और वो योग ऐसा होता है जो धन के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। तो केतु जब यहाँ पे पताका योग बनाएँगे स्वराशि के गुरु के साथ तो आपको धन की मात्रा बहुत अधिक बढ़ेगी। इस प्रकार आगे चल के स्वग्रही गुरु से केतु की युति धन के लिए आपको उत्तम स्थिति प्रदान करेगी। आपके कई रुके हुए काम हो सकते हैं, आपको नौकरी मिल सकती है, नौकरी में प्रमोशन हो सकता है, राज्य से सम्मान मिल सकता है, आपकी लोगों से कनेक्टिविटी बढ़ेगी, आपके मित्रों की संख्या बढ़ेगी। ये सारे लाभ आपके केतु के एकादश भाव में होने से हो सकते हैं। अब हम देखें कि ये जो राहु है वो आपके लिए क्या है। तो मेरा मानना है कि कुंभ लगन के जातकों के लिए राहु नेगेटिव है, क्योंकि राहु बैठा है विद्या बुद्धि संतान के भाव में। विद्या बुद्धि संतान के भाव में बैठा है तो देखिए ये आपको क्या क्या फल देने वाला है। पहली बात तो पंचम भाव का जो राहु होता है वो अपन संतान के लिए कष्टकारक मानते हैं, यानी संतान को कोई ना कोई प्रॉब्लम हो सकती है। अगर माताएँ प्रेग्नेंट हैं तो प्रॉब्लम हो सकती है, घर में बच्चे हैं उनको प्रॉब्लम हो सकती है, आपको संतान के संबंध में कोई बुरे विचार मिल सकते हैं। साथ ही क्योंकि अपन यहाँ से पेट का ही विचार करते हैं तो पेट संबंधी रोग हो सकता है। विद्यार्थियों की शिक्षा का भाव है, इसलिए विद्यार्थियों का मन जब तक राहु यहाँ पे गोचर करेंगे उनका मन कई बार पढ़ाई में भटकेगा, पढ़ाई में उनका मन नहीं लगेगा। प्रेम संबंधों की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए राहु की पोजीशन पंचम भाव में होना बाधा डालेगी। हो सकता है प्रेमी प्रेमिकाओं में आपस में कोई भ्रम की स्थिति पड़े और वे एक दूसरे को ढाई प्रकार समझ ना सकें और एक दूसरे से दूरी आ जाए उनमें। इसके अलावा हृदय रोगी जो हृदय रोग से ग्रसित हैं और हृदय रोग की दवा खाते हैं उनके लिए मैं गोचर के लिए सावधानी कहूंगी कि वो अपने हृदय रोग में हमेशा ध्यान रखें, अपना बीपी वगैरह नपवाते रहें, क्योंकि राहु पंचम भाव में जब गोचर करता है तो आपके मन में टेंशन और एंग्जाइटी ज़्यादा देता है। एंग्जाइटी लेवल बढ़ने से जनरली जो है ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है और जिससे हार्ट की प्रॉब्लम होती है, इसलिए आप इसका ध्यान रखें। इसके अलावा क्योंकि राहु जैसा ग्रह आपके पंचम भाव में चल रहा है तो हो सकता है आपकी कभी कोई सर्जरी डॉक्टर बता दे, जैसे कोई लेडीज जो प्रेग्नेंट है हो सकता है उनके जो बच्चा हो वो सर्जरी से हो, और इसके अलावा आपके संग कोई बीमारी चल रही थी तो हो सकता है डॉक्टर आपको सर्जरी एडवाइस कर दे, ये स्थिति बन सकती है। इसके अलावा एक बात मैं और विशेष कहूँ कि अपन पंचम भाव से मन का विचार करते हैं, मन और बुद्धि का। अब इस पंचम भाव में राहु जैसा ग्रह बैठ गया जो आपको भ्रमक करने में सक्षम है।
ऐसी स्थिति में कुंभ लगन में जब भी इस राहु की चंद्रमा से या तो चंद्रमा के संग दृष्टि संबंध होगा या चंद्रमा इस राहु के संग युति बनाएगा तो आपको थोड़ा सा डिप्रेशन महसूस होगा। और और अगर आप वाकई डिप्रेशन के पेशेंट हैं और आपको जनरली डिप्रेशन रहता है तो ये स्थिति आपके लिए और ख़राब होगी। लेकिन ओवरऑल अगर आप सही भी हैं तब भी आप काफ़ी लो फील करेंगे, जबकि कुंडली में गोचर में आपका चंद्रमा जो है आपके राहु के साथ या तो दृष्टि संबंध करेगा या चंद्रमा राहु के साथ युति बनाएगा। इस प्रकार अगर मैं कहूँ कि कुंभ लगन में राहु और केतु का ये गोचर कैसा है तो ये गोचर 50 परसेंट तो बहुत बढ़िया है, क्योंकि केतु उनको धन देने में सक्षम है, उनकी मनोकामनाएँ पूरे करने में सक्षम है, उनके रुके हुए काम करा सकता है, नौकरी दिला सकता है। वहीं राहु उनको हेल्थ की प्रॉब्लम दे सकता है, संतान के संबंध में चिंता दे सकता है, पढ़ाई में बाधा दे सकता है, हृदय रोगियों के लिए भी चिंता का विषय है। इस प्रकार कुंभ लगन वालों के लिए राहु केतु का ये जो गोचर आया है, मिला जुला गोचर आया है, जो कुछ हद तक तो काफी अच्छा है और कुछ हद तक ये गोचर नेगेटिव है। इसके अलावा मैं आपसे ये कहूंगी कि कुंभ लगन के जातक अगर किसी नौकरी में जुड़े हुए हैं तो उनको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि 2019 में उनके लिए दो पॉजिटिव चीजें होने वाली हैं। एक तो एक केतु यहाँ पर बैठा है और दूसरा आगे चल के गुरु जो है वो 28 मार्च से 20 अप्रैल तक धनु राशि में होंगे, उसके बाद गुरु फिर वृश्चिक में आएंगे और उसके बाद 15 नवंबर को फिर धनु राशि में जाएंगे। तो कहते हैं कि एकादश भाव में अगर एक ग्रह हो तो काफी होता है, पर कुंभ लगन वालों के एकादश भाव में दो मेजर ग्रह, एक तो स्वराशि का गुरु और एक उच्च राशि का केतु लाभ भाव में बैठेगा, इसलिए कुंभ लगन के जो जातक जो नौकरी में हैं उनको लाभ होगा, जो बिजनेस करते हैं उनको लाभ होगा। यानी कुंभ लगन के जातकों की धन की प्रॉब्लम जो है वो 2019 में अब पूरी तरीके से सॉल्व होने वाली है। धन संबंधी उनको कोई प्रॉब्लम 2019 में नहीं रहेगी। इसके साथ ही दर्शकों मैं अपना वीडियो समाप्त कर रही हूँ। साथ ही वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आपसे प्रार्थना है, जिन दर्शकों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।